नमस्कार दोस्तों दोस्तों तारा सिंग इस समय बॉर्डर पहुच चुका है जी हाँ दोस्तों ये तो मालूमी है कि सनी देवल की मूवी गदर टू 11 अगस को रिलीज हो रही है और इसी के चलते सनी देवल अपनी मूवी का प्रमोशन जोरो सोरो में कर रहे हैं और इसी प्र सोचल मीडिया पर काफी तेजी में वाइरल हो रही है और उन्होंने बियासर जवानों के साथ दो दो हाद भी करे हैं उनके साथ पंजाब भी लड़ाया है और काफी मौज मस्ती करी है और इसी मौज मस्ती के दौरान देखा जाए सनी देवल को अपनी पुरानी मूवी जगए नमबर वन पर चल लए है और यह माना जा रहा है कि जब यह मूवी सिनेमा घर में रिलीज होगी तो बहुत से ऐसी मूवियां होंगी जिनके बॉक्स ऑफिस के एलेक्षन का यह रिकॉर्ड तोड़ने में दमखम रखती है और यह भी माना जा रहा है कि सबसे बड़ी ह मूवी होने वाली है और इसी दोरान देखा जाए कुछ बाते भी निकल करके सामने आई है जिसको सुनने के बाद जिसको जानने के बाद ऐसा लग रहा है कि जो सनी देवल के खिलाफ जैसे मानों पूरा बॉलीवुड उनके हांदों के पीछे पड़ गया है क्योंकि अगर हम बात करें जहां गदर तू मूवी की हाइप देखा जाए इतनी जादा हर जगह चल रही है लेकिन इसके बावजूद भी इसको उतनी स्क्रीम नहीं मिल पा रही है जितनी मिलनी चाहिए और हाला कि अगर ये मूवी सोलो रिलीज होती सिनेमा घर में यानिकी जग ये मूवी के सामने अगर कोई भी मूवी ना खड़ी होती तो यकीन मानी ये मूवी बहुत बड़ा फॉक्स ओफित केलेक्शन करके एक रिकॉर्ड भी बना सकती थी जैसे कि शारुख खान की मूवी पठान देखा जाए जब पठान मूवी रिलीज होई थी उसके आमने सामने बोई भी मूवी नहीं थी और उस मूवी को स्क्रीन भी देखा जाए 5000 तक उस मूवी को स्क्रीन मिली थी और उस मूवी ने केलेक्शन में एक रिकॉर्ड बनाया था अगर ऐसा ही कुछ गदर्टू के साथ हो जाता इसको भी अगर तावर तोड़ स्क्रीन मिलती तो सायद यह बॉक्स ऑफिस केलेक्शन में सारी मूवी का रिकॉर्ड तोड़के नंबर बन मूवी भी बन सकती थी वैसा दोस्तों आपका क्या कहिना है इन सब बातों को लेकर करके कमेंट में हमें चरूर बताएं और वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए हम आपके लिए ऐसी वीडियो पनाते रहेंगे मिलते हम आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार वाई पुपार